नमस्कार साथियों, मैं Dr Venudhar routiya आप सभी का law order and civil rights YouTube channel में स्वागत है, अभिनंदन है। दोस्तों, यदि आप वेस्ट बंगाल के यूनिवर्सिटी और कॉलेज में, ध्यान दीजिएगा, वेस्ट बंगाल के यूनिवर्सिटी और कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हैं तो आपके लिए एक बेहतर अवसर लेकर आया हुआ है, यानी कि आपके लिए golden chance है। दोस्तों, क्या करना पड़ेगा, यानी कि वेस्ट बंगाल में आप असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हैं, साथ ही साथ सेंट्रल यूनिवर्सिटी में भी आप जो है एलिजिबल हो जाएंगे असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए। तो ध्यान दीजिएगा, ये West Bengal college service commission के द्वारा जो है वेस्ट बंगाल सेट परीक्षाएं ले रही है, यानी कि इसका एडवर्टाइजमेंट निकाला है। सेट एग्जाम दोस्तों, सेट का मतलब होता है दोस्तों state eligibility test, state eligibility test, ठीक है, आप शायद समझ गए होंगे। और नेट का मतलब होता है दोस्तों नेशनल, यहाँ पर नेशनल शब्द जोड़ दीजिए, नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट, ठीक है। ये ये जो है दोनों में अंतर क्या है, नेट होने से पूरे भारत के किसी भी विश्वविद्यालय में और महाविद्यालय में आप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन सेट एग्जाम यदि क्लियर करते हैं, जिस स्टेट में आप सेट क्लियर किए हैं उसी स्टेट के यूनिवर्सिटी और कॉलेज में आप असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए एलिजिबल माने जाएंगी, यानी कि वहां पर आप जो है अप्लाई कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए। तो आप यहां पर यदि अप्लाई करेंगे तो अप्लाई नो में आपको क्लिक करना पड़ेगा, और यदि इसका एडवर्टाइजमेंट देखना चाहते हैं, नोटिफिकेशन देखना चाहते हैं, तो इसको डाउनलोड में आपको क्लिक करना पड़ेगा। देखिए, हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे लास्ट में हम आपको जो है इसका लिंक दे रहे हैं, उसको जाकर जो है क्लिक कीजिएगा, ये सारा चीजें निकल जाएगा। आइए देखते हैं कि हम ये जो डाउनलोड है उसको डाउनलोड को जो है क्लिक करके देखते हैं क्या आता है और क्या जानकारी दिया हुआ है, उसको हम समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, इस तरह से जो पहला पेज है निकलेगा, यानी कि सेट जो परीक्षा होती है वो यूजीसी से मान्यता प्राप्त होती है, यूजीसी के गाइडलाइन से ही जो है राज्य सरकार स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट लेती है। और ये स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट क्या है? For the post of assistant professor in the West Bengal only, West Bengal only के लिए है। ये एडवर्टाइजमेंट नंबर बाईस अब्लिक सेट ये है इसका जो है। तो आपको हम बता दें सेट की परीक्षा कब होती है? जब वो स्टेट असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए वैकेंसी निकालना होता है, यानी कि ये सेट की परीक्षा आयोजित होगी और उसके बाद में हो सकता है कि वेस्ट बंगाल में असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए जो है वैकेंसी निकल सकता है। यदि आप चाहते हैं कि वेस्ट बंगाल में असिस्टेंट प्रोफेसर बन जाऊं तो आपको ये सेट परीक्षा देनी चाहिए और आपको कुछ नहीं करना है। जिस तरह से आपको नेट की तैयारी करना है उसी प्रकार से आपको जो है सेट की तैयारी करना है, यानी कि सिलेबस में कोई अंतर नहीं है नेट और सेट में। और जो हमारे जो रात के आठ बजे का क्लास है वो सारा काम आ जाएगा, यानी कि हमारे यूट्यूब चैनल के जितने भी वीडियो हैं वो नेट के साथ साथ किसी भी स्टेट के सेट परीक्षा के लिए भी बहुत उपयोगी है दोस्तों। आइए देखते हैं इसका अंतिम तिथि क्या है, कब से अप्लाई करना है, कब एग्जामिनेशन होगा, कितना फीस देना पड़ेगा, ये समस्त जानकारी हम जो है नेक्स्ट स्लाइड में बता रहे हैं। यहाँ पर देखिए नोटिफिकेशन को जो है, यहाँ पर नोटिफिकेशन को देखेंगे, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म दो सितंबर से चालू हो चुका है। दो सितंबर, आज सात तारीख है और last date of apply online और पेमेंट करने का जो तिथि है तीस सितंबर दो हज़ार उन्नीस है। और उसके बाद में ये बैंक चालान से यदि आप जमा करना चाहते हैं तो पंद्रह अक्टूबर का समय दिया हुआ है। तीस सितंबर इसकी अंतिम तिथि है, ध्यान रखिएगा। यानी कि आप अभी अप्लाई कर सकते हैं। और एक बात मैं हमेशा बताता हूं, चूंकि बच्चे लोग जो है चूक हो जाता है बच्चों से, तो मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों कि इसको लेट नहीं करना चाहिए कभी भी। क्या है, हमारा आदत बहुत ख़राब है। हम ये सोचते हैं आज सात तारीख है, तीस सितंबर अंतिम तिथि, बहुत दिन बचा है इसलिए हम आराम से करेंगे। नहीं, जैसे सूचना मिलता है तत्काल आपको अप्लाई करना चाहिए। इसमें सोच विचार वाली बात नहीं है। ये डेट ऑफ एग्जामिनेशन जो है ये उन्नीस जनवरी दो हज़ार बीस को होगी, यानी कि समझिए नेट के बाद आपका जो है ये सेट के परीक्षा देना है। सभी को पता है कि नेट का परीक्षा दिसंबर में है और वही प्रिपरेशन आपका जो है काम आ जाएगा सेट में। यदि आप नेट निकल जाते हैं तो सेट एग्जाम मत देना, ठीक है। नेट निकल गए तो सेट सेट एग्जाम देने की जरूरत नहीं है। और यदि आप नेट नहीं निकाल पाए तो आप सेट एग्जाम दे देना, ठीक है। ये है तरीका। तो अभी तैयारी कीजिए नेट की, और एग्जाम दीजिए नेट और सेट दोनों की। यानी कि उन्नीस जनवरी को बता रहा है, इसके पहले नेट की जो है रिजल्ट आ जाएगी। यदि आप परीक्षा पास कर लेते हैं नेट तो आप सेट मत देना, सेट कोई काम का नहीं होगा। फिर जब नेट है तो सेट की आवश्यकता नहीं है, जब आपका पीएचडी डिग्री है तो नेट सेट की आवश्यकता नहीं है, दोनों की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, इस बात को हमेशा सुनिश्चित कर लीजिएगा। अब प्रश्न ये उठ रहा है कि सेट एग्जाम कौन देगा। ठीक है, ये उन्नीस जनवरी दो हज़ार बीस को संडे का दिन है और सेट की परीक्षा होगी। ठीक है, और कितने सब्जेक्ट्स का हो रहा है, यहाँ पर तीस सब्जेक्ट में हो रहा है। ठीक है, पेज नंबर सात आठ में दिया हुआ है, सेंटर भी दिया हुआ है कहाँ सेंटर करना है। ठीक है, यहाँ पर कंडीशन ऑफ the eligibility कौन है, जिसके पास में पीजी में पचपन परसेंट मार्क्स है। ठीक है, पचपन परसेंट मार्क्स जिनके पास में है मास्टर डिग्री में, वो इसमें अप्लाई कर सकता है। यदि वेस्ट बंगाल से हैं कोई कैंडिडेट एस सी एस टी तो उनके लिए पचास परसेंट चाहिए, जनरल कैटेगरी के लिए पचपन percent, S C S T O B C के लिए जो है आपका जो है पचास परसेंट मार्क्स होना बहुत जरूरी है। चूंकि ये जो योग्यता है ugc net का ही योग्यता है। ठीक है, यूजीसी के द्वारा जो है इसको जो है सेट को जो है मान्यता देता है, उससे परे नहीं हो सकता, इस बात को हमेशा ध्यान रखिएगा। यहाँ पर जो है एक एक बात आपको समझने की जरूरत है दोस्तों। आइए देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में क्या लिखा। इसमें कोई एज लिमिट है क्या? इसमें कोई एज लिमिट है? तो there is no upper age limit. ध्यान दीजिएगा, एज लिमिट नहीं है सेट एग्जाम में अप्लाई करने के लिए। यानी कि however for the purpose of recruitment the relevant government order will be applicable. यानी कि सेट परीक्षा तो पास कर सकते हो, यदि मान लीजिए यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी कोई एज मांगती है तो उस एज का होना चाहिए, और यूनिवर्सिटी जो है कोई एज बाउंडेड नहीं करता। ठीक है, दूसरा चीज है यहाँ पर गवर्नमेंट कॉलेज के लिए जरूर एज दिया रहता है गवर्नमेंट कॉलेज के लिए, जो West Bengal Public Service Commission के द्वारा जो असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती होगी तो हो सकता है कि वहां पर जो है आपका जो है एज लिमिट मांग सकता है। यहाँ पर देखिए exemption, NET SET SLET shall remain the minimum eligibility condition for the recruitment and appointment of assistant professor university college institution. In this regard exemption from NET SET SLET, जो भी नेट सेट पास है उनको एग्जाम देने की आवश्यकता नहीं है।
ये बार बार बता रहा है। यहाँ पर देखिए examination fees and mode of payment, यहाँ पर देखिए जनरल कैटेगरी के लिए एक हज़ार रुपया है, यहाँ पर ओ बी सी के लिए पाँच सौ रुपया है और एस सी एस टी और हैंडीकैप्ड के लिए ढाई सौ रुपया है। दोस्तों ये आपको जो है समझ लीजिए, आप जनरल कैटेगरी के हैं तो आप एक हज़ार रुपये दे दीजिए, इस बहाना में मॉक टेस्ट भी देकर आ जाइए, ठीक है। आपको जो है क्रेडिट कार्ड में जमा हो सकता है, ठीक है। इंटर इंटरनेट बैंकिंग में दस रुपया पर ट्रांजैक्शन होगा। तो ये बता दिया है कि आपको ऑनलाइन फार्म भरना है और क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड में आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर G S T applicable debit card में नील है जी एस टी जो है। देखिए यहाँ पर दो पेपर होगा, दो पेपर होगा। फर्स्ट पेपर जो है सौ मार्क्स का होगा जिसमें पचास क्वेश्चन आएंगे, जैसे नेट का एग्जामिनेशन होता है सेम टू सेम है। और ये एक घंटा का होगा, साढ़े नौ बजे से साढ़े दस बजे तक। और फिर सेकंड पेपर आपके सब्जेक्ट का होगा, दो सौ मार्क्स का, हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे, ये दो घंटे का होगा, ग्यारह बजे से लेकर एक बजे तक, यानी कि बीच में आपको आधा घंटा का समय मिला हुआ है। दोस्तों ये सभी जो है आपका ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन होगा, चार ऑप्शन दिया होगा, उन्हीं चार में से एक सही आंसर को आपको ढूंढना है। दोस्तों हम जो है आपको बता रहे हैं कि ये सारा चीजें जो है नेट जैसा ही है, कोई अंतर नहीं है। नेट का सिलेबस है, नेट की तरह एग्जामिनेशन होगा, क्वेश्चन सेटर भी इसी तरह से होगा। शायद मुझे पूरा उम्मीद है कि आप इस नोटिफिकेशन को एक बार पढ़ लें, समझ लें, उसके बाद में आप अप्लाई करेंगे, यही मैं अपेक्षा करता हूं। एक बार पूरे नोटिफिकेशन को पढ़ना चाहिए कि आपके पास में वो योग्यता है या नहीं। दोस्तों हम आपको बता रहे हैं L O C rights dot com में इसका नोटिफिकेशन दिया हुआ है। एल ओ सी राइट्स में ध्यान दीजिएगा, एल ओ सी राइट्स एक वेबसाइट का नाम है, एल ओ सी राइट्स। यहाँ पर लिख देता हूँ L O C rights, R I G H T S dot com, ठीक है, डॉट कॉम में जाइए, यहाँ पर नोटिफिकेशन आप जो है देख लीजिए और एक बार दोबारा पढ़ लीजिए। यहाँ पर हम जो है सेट पास करना भी चाहते हैं तो आपके लिए हम जो है वहाँ पर notes उपलब्ध करा रहे हैं, फ्री में Books उपलब्ध करा रहे हैं, ताकि आप जो है नेट के साथ साथ सेट भी क्लियर कर सकें। दोस्तों हम यही विदाई लेते हैं। शायद आपको अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, कमेंट्स लिखिएगा। साथ ही साथ आप यदि पहली बार आप हमारे चैनल में आए हैं और देख रहे हैं तो Subscribe भी कर सकते हैं। Thank you.